बढ़े एक और बड़ी खबर इसे से जुड़ी हुई जो मिल रही है वो आपको बता दे संसत सुरक्षा चूक मामले में मुखे आरोपी ललेजा बेहार के दर्भंगा का रहने वाला है उसका पैत्रक आवास गड़ दर्भंगा जिले के बहिडा थाना इलाके के ज्रामपुर उदे गाउं में बताया जा रहा है ललेजा के पैत्रक आवास पर डियस पी मनीश चंद्र चौधरी ने पहुँच कर उसके माता पिता से पूशताच की है संसत की सुरक्षा में चूक मामले में मास्टर माइन बताया जा रहा है आरोपी ललेजा के माता पिता ने अपने बेटे को बेगुनाह बता दिया है एक के बाद एक कनेक्शन भी सामने आते जा रहे है और अब जानकारी ये मिली है चूकि माता पिता से भी पूशताच हुई है हाला कि उनकी तरफ से अपने बेटे को बेगुनाह बताया गया है बेहार के दरभंगा में पूलिस ने पूशताच की है और अभी भी माना जा रहा है कि जो पूशताच का दाइरा है जाज का दाइरा है वो लगातार बढ़ाया जा रहा है को इनाम मिलाता मिश्रांचर परचत से ललीद भावु टिशन करते थे और कोचिंग सेंटर में भी पढ़ाते थे ये कलपता चला है उनके गिरबतार होने के बाद वो भी डूसरों से ये मुबैल हमारे नहीं है बेटे लोगों तो है हमारे नहीं है कुछ दुष हरता है वहारा कि ये य है मरा समना फेका है अंपकु समझ axणिंडर नहीं आते है है मार गारी पर भी पर दृखया भी आले आपको लेक हो नहीं जाया तो अ ce कुछ ऑन करेंगे तो झो खुना मुका ये रेकर रहों है थेां पूंदान खेंगे तो फुछ और इसी जाज के दुरान ये बात भी सामने आई है कि सबूत मिटाने के लिए आरोपी ललित ने ही अपने साथियों के मुबाइल फोन राजिस्थान में जला कर नश्ट कर दिये थे सूत्रो का दावा ये है कि घटना को अंजाम देने से पहले ललित ने चारो आरोपियों सागर, नीलम, अमोल और मनोरंजन के मुबाइल फोन भी अपने पास ही रख लिये थे और घटना के बाद वो अंजाम देने साथ ही फरार हो गया था पोलिस सूत्रो के मताबिक पूस्ताश के दुरान ललित ने ये दावा किया कि सबूत मिटाने के लिए उसने चारो मुबाइल फोन जला कर नश्ट कर दिये सूत्रो बताते हैं कि ललित ने मुबाइल फोन को राजिस्थान के नागौर में जलाया है और उस दुरान उसका दोस महेश भी उसके साथ मौजूद था सूत्रो का दावा ये है कि संसत की सुरक्षा में सेंधमारी से पहले ही ललित ने चारो आरोपी नीलम, अमोल, सागर और मरुनंजन के फोन अपने पास रख लिये थे क्योंकि उसे ये बात अच्छी तरह पता थी कि फोन से पुलिस साज़िश के सबुत जुटा लेगी और मुबाइल फोन की लोकेशन के मदद से देर सवेर उस तक पहुँच जाएगी इसलिए उसने सभी के फोन बंद कर दिये थे और बात में पक्ड़े जाने के डर से उसने उन मुबाइल फोन को आग के हवाले कर दिया हालकि पुलिस ललित की इस थियोरी पर यकीन नहीं कर रही सूतरों का दावा ये है कि पुलिस को ये शक है कि वो खुद को बचाने के लिए ये कहानी घड़ रहा